नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे TGT, PGT, PRT नई भर्ती की आवेदन योग्यता और पदों की संख्या के बारे में, उत्तर प्रदेश नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बारे में भी चर्चा करेंगे, यूपीटीईटी CTET की चर्चा करेंगे, नए शिक्षा सेवा चयन आयोग कब तक बनेगा और TGT PGT 2022 परीक्षा कब हो रही है। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब न किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती है। आगे बढ़ने से पहले एक सूचना उन विद्यार्थियों के लिए जो विद्यार्थी उत्तर प्रदेश B.ED संयुक्त प्रवेश परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, वे सभी अभ्यर्थी चक्षु प्रकाशन की इस बेस्ट बुक को ले सकते हैं। B.ED के समय आवेदन भी चल रहे हैं, पाँच मार्च लास्ट डेट है और यहाँ पर B.ED का सारा का सारा सिलेबस कवर किया गया है और इससे संबंधित इस पुस्तक में सत्ताईस सौ से ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न दिए हुए हैं, जिस प्रकार के प्रश्न B.ED में पूछे जाते हैं। इसी पुस्तक में छः शॉर्ट पेपर भी आपको देखने को मिल जाएंगे। सभी कापी किताबों की दुकानों में चक्षु प्रकाशन की ये बेस्ट बुक आपको मिल जाएगी और अगर आप लोग ऑनलाइन मंगवाना चाहते हैं तो उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, वहां पर जाकर के आप लोग ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। चक्षु प्रकाशन की B.ED ENTRANCE की कई पुस्तकें आती हैं, जैसे आप लोग अभी देख रहे थे स्टडी गाइड, उसी प्रकार से यहाँ पर प्रैक्टिस सेट भी आता है। प्रैक्टिस सेट में भी उनतालीस सौ से ज़्यादा ज़्यादा बहुविकल्पी प्रश्न दिए हुए हैं और छः शॉर्ट पेपर भी दिए हुए हैं। इसकी भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं डी ट्रिपल एस बी की नई वैकेंसी की, उसके बाद हम लोग बात करेंगे उत्तर प्रदेश की जो भर्ती है उनकी चर्चा करेंगे। तो TGT, PGT और PRT में एक नई वैकेंसी दिल्ली से आने वाली है और यूपी की भर्तियों में बहुत देरी हो रही है, जिनके विज्ञापन भी जारी हो रहे हैं, उनकी परीक्षा नहीं हो रही है, इसलिए आप लोग विकल्पों में भी ध्यान दे सकते हैं। समाचार पत्रों के माध्यम से जानकारी दी गई है कि दिल्ली के स्कूलों में शिक्षकों के सोलह हजार से अधिक पद खाली हैं और हाई कोर्ट ने इसके बारे में दिल्ली से जवाब मांगा है। चार सप्ताह का समय दिया गया। जो रिक्त पदों का ब्यौरा दिया गया है उसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं आ, कि दिल्ली में कितने पद खाली हैं, कितने में वैकेंसी आने वाली है। जैसे असिस्टेंट टीचर प्राइमरी, तो प्राइमरी में यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो वैकेंट सीटें हैं वो एक हज़ार उन्यासी हैं। असिस्टेंट टीचर नर्सरी के एक सौ तिरपन पद हैं और TGT के लगभग दस हज़ार नौ सौ छप्पन पदों पर भर्ती है और TGT स्पेशल एजुकेशन नौ सौ इक्यावन पदों पर भर्ती आने वाली है। कंप्यूटर टीचर तीन सौ छिहत्तर पदों पर वैकेंसी आने वाली है। फिजिकल एजुकेशन टीचर चार सौ तिरसठ पदों पर वैकेंसी आएगी। म्यूजिक टीचर के एक सौ बयासी, PGT के PGT ग्रेजुएट, हाँ पोस्ट ग्रेजुएट PGT के छः सौ अड़तीस और TGT डोमेस्टिक साइंस के तीन सौ अड़सठ, ड्राइंग टीचर के पाँच सौ बहत्तर, योगा टीचर के चार सौ छियानवे, लाइब्रेरियन के तीन सौ बारह और टोटल सोलह हज़ार पाँच सौ छियालीस पदों पर भर्ती आने वाली है। वैसे मैंने आप लोगों को जानकारी दी थी कि केंद्र और दिल्ली ज़्यादातर भर्ती में और अब उत्तर प्रदेश में भी योगा शिक्षकों की भर्ती की जाएगी। खैर, हम लोग बात कर रहे थे आने वाली भर्ती की, तो ये भर्ती आएगी कब तक? मुझे जो जानकारी दी गई है और जानकारी मिली है कि अप्रैल के महीने में, यानी अगले महीने में ही डी ट्रिपल एस बी जो है इस वैकेंसी को जारी कर सकता है। चूँकि लिखा कि न्यायालय ने चार सप्ताह के भीतर हलफनामा दाखिल न देने पर संबंधित प्रतिवादी को पच्चीस हज़ार रुपये का जुर्माना लगाया गया। अगली डेट तेईस मई को लगी है, तो तेईस मई के पहले पहले इस भर्ती का विज्ञापन जारी हो सकता है विभिन्न पदों को लेकर के। वहीं पर अगर योग्यता की बात करें तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, अन्यथा मेरे टेलीग्राम चैनल देख लीजिए, ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर मैंने ये सब डाल दिया है। यहाँ पर टीजीटी की एलिजिबिलिटी के बारे में बताया गया है कि बैचलर की डिग्री है, जो बीए बीएससी जो भी हैं आप, उसमें पैंतालीस प्रतिशत नंबर चाहिए आपके। सेकंड ये देखिए लिखा है CTET सेकंड, ये पास होना चाहिए, Hindi का नॉलेज होना चाहिए। अलग अलग सब्जेक्ट के लिए यहाँ पर बताया गया, मैथ के लिए क्या योग्यता होनी चाहिए, मैथ कहाँ पर होनी चाहिए, साइंस कहाँ पर होनी चाहिए, सोशल साइंस कहाँ पर होनी चाहिए, ये इसके बारे में यहाँ पर पूरा जानकारी दी गई। आप लोग इसे देख लीजिए, इसके स्क्रीनशॉट भी आप लोग ले सकते हैं। पीजीटी के लिए मास्टर की डिग्री होनी चाहिए आप लोगों के पास में और टीचिंग का एक्सपीरियंस भी। लगभग उसी तरीके की प्रक्रिया है जिस तरीके से केवीएस की भर्ती में है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन ये आप लोग देख रहे हैं प्राइमरी टीचर के लिए, और प्राइमरी टीचर के लिए यहाँ पर लिखा बारहवीं पास होना चाहिए, पैंतालीस प्रतिशत से ज़्यादा नंबर होने चाहिए, साथ में डिप्लोमा डिप्लोमा या सर्टिफिकेट होना चाहिए नर्सरी टीचर एजुकेशन प्रोग्राम का। और यहाँ पर लिखा है कि कम से कम दो साल का होना चाहिए, बीएड नर्सरी भी अगर आप किए हैं तो भी यहाँ पर वैलिड है। सेकेंडरी लेवल तक Hindi अवश्य होनी चाहिए। तो ये जो डी ट्रिपल एस बी से प्राइमरी की वैकेंसी आने वाली है, ये उसका क्राइटेरिया, उसकी एलिजिबिलिटी है। जो भी वैकेंसी आ रही है लगातार आप लोग उस पर काम कर सकते हैं जब तक यूपी में वैकेंसी नहीं आ रही है, चाहे वो केवीएस की भर्ती हो जिनका इंटरव्यू बचा हुआ है, और चाहे वो ये आने वाली डी ट्रिपल एस बी की वैकेंसी हो। हम लोग अब बात करेंगे यूपी टेट की और CTET की और नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की। तो उत्तर प्रदेश में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बारे में मैंने जानकारी प्राप्त करने की कोशिश की है कि अभी तो पूरा जो काम है वो रुका हुआ है। नए शिक्षा सेवा चयन आयोग का इंतजार किया जा रहा है। नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के बारे में जानकारी दी गई है कि ड्राफ्ट बनकर के तैयार हो गया है और उसको विभाग से भेज दिया गया है, और जैसे ही मंजूरी मिलेगी मुख्यमंत्री जी की और जिस जैसे इसे मंत्रिमंडल द्वारा पारित कर दिया जाएगा वैसे ही नए आयोग पर काम शुरू हो जाएगा। जो 2019 वाला ड्राफ्ट था नए शिक्षा सेवा चयन आयोग का, उसमें लगभग लगभग पूरा जो ड्राफ्ट है वो बदल गया है, बहुत सारे बदलाव हुए। उम्मीद है कि अप्रैल के महीने में अनुमोदन मिल जाएगा। जून या जुलाई तक जो चयन प्रक्रिया है वो पूरी हो जाएगी सदस्यों की, चेयरमैन इत्यादि की, और उसके बाद में बहुत ज़्यादा समस्याएं नहीं होंगी। क्योंकि मैंने कल के ही वीडियो में आप लोगों को जानकारी दी थी कि जो नया शिक्षा सेवा चयन आयोग है वो माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की जो बिल्डिंग है उसी पर चलेगा, और जो भी आयोग इस पर सम्मिलित हो रहे हैं, जिनका भी सम्मेलन हो रहा है, वही कर्मचारी इस नए आयोग पर काम करेंगे। तो ये बताया गया कि नई शिक्षक भर्ती के बारे में अभी कोई चर्चा नहीं है। अभी तो विभाग में केवल और केवल जो उनहत्तर हजार का जो मामला है, आरक्षण वाला जो मामला है, अड़सठ सौ की सूची वाला जो मामला कोर्ट का सिंगल बेंच का, उस पर मंथन चल रहा है कि किस तरीके से निपटा जाए, क्या किया जाए, क्या नहीं होगा। तो नई शिक्षक भर्ती के बारे में तो कुछ भी नहीं हो रहा है, सारी चीज़ें रुकी हुई हैं। हाँ, यूपी टीईटी के बारे में जरूर जानकारी दी गई है कि जो नया शिक्षा सेवा चयन आयोग का जैसे ही गठन होगा वैसे ही सितंबर या अक्टूबर के महीने में यूपी टीईटी की परीक्षा करवाई जाएगी, और यूपी टीईटी के साथ साथ ही TGT PGT की भी परीक्षा साल के अंत में ही आपको देखने को मिलेगी।
तो यूपी टीईटी और TGT PGT की ये दो परीक्षाओं के बारे में जानकारी दी गई कि इसी वर्ष पूरा कराने की कोशिश की जा रही है। इसलिए नई जो शिक्षक भर्ती है इसके लिए विद्यार्थियों को और ज़्यादा प्रयास करना होगा। तो फिलहाल 23 मार्च को विद्यार्थी लखनऊ में नई शिक्षक भर्ती के लिए ये धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और महाधरना नाम तो रखा है। महाधरना तभी होगा जब ज़्यादा से ज़्यादा छात्र यहाँ पर जुटेंगे। पिछले एक महीने से मीडिया में भी काफ़ी सारी सूचनाएं आई हैं। अच्छी बात है कि मीडिया ने भी इस मुद्दे को अच्छी तरीके से उठाया है। हालांकि प्रदेश में लगभग डेढ़ लाख पद प्राथमिक शिक्षकों के खाली हैं, लेकिन सरकार ने माना है विधानसभा में कि तिरसठ हज़ार दो सौ इकसठ पद रिक्त है, जिसमें से इक्यावन हज़ार ग्रामीण क्षेत्र में और बारह हज़ार एक सौ उनचास पद नगरीय क्षेत्र में। तो मेरे पास ये विद्यार्थियों ने भेजा था कि सर इसको जो है आप दिखा दीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थियों को पता चल सके। मैंने तो दिखा दिया, देखते हैं कितने विद्यार्थी पहुंचते हैं। और अगली जो सूचना है वो CTET को लेकर के है। CTET का भी हाल ही में परिणाम जारी हुआ है, लेकिन अब अगले CTET में देरी लगेगी और ऐसा लगता नहीं है कि अब साल में दो बार CTET होगा। जब से ऑनलाइन परीक्षाएं हुई हैं, CTET की ऑनलाइन हुआ तब से साल में एक ही बार हो रहा है और इस बार भी जानकारी निकल करके आ रही है कि साल में CTET एक बार ही हो पाएगा। CTET इस बार कुछ बदलाव भी करेगा, चूंकि इस बार बहुत विवादित रही CTET की परीक्षा, नकल को लेकर के, पेपर आउट को लेकर के बहुत ज़्यादा सूचनाएं मिली थी। इसलिए CTET के NOTIFICATION के लिए विद्यार्थियों को जुलाई या अगस्त के महीने तक इंतजार करना पड़ सकता है। कम से कम दो या तीन महीने बाद ही अब इसका NOTIFICATION जारी हो सकता है। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो आपको अच्छा लगा हो, आपके काम का हो तो लाइक अवश्य कर दिया करें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब न किया सब्सक्राइब कर लें, और जिन छात्रों ने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन ना किया हो तो टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम चैनल में भी बहुत सारी महत्वपूर्ण सूचनाएं प्रदान की जाती हैं। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।